very good evening friends आज हम करेंगे भारत की अर्थविवस्ता के बारे में कुछ important questions सब टोपिक रहेगा मुद्रा एवं banking set number 8 सभी question most important है ऐसे question एका दुखा आपके exam में देखने को अपेर हो जाते हैं मुद्रा अब banking side से लेकिन important topic है भी ठीक है तो वीडियो को पूरा देखिए वीडियो अच्छे लगए वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिए कोई doubt हो कमेंट कीजिए और यदि आप इस चैनल पर आभी आप नए हैं तो प्लीज आप चैनल को subscribe जरूर करें यहाँ पर आपको 360 degree static gk coverage मिलेगी ancient Indian history, medieval Indian history, polity, art and culture, geography, word geography इस तरह की तमाम topic आपको यहाँ देखने को मिलेंगे plus up to plus two standards, science in everyday life, physics, chemistry, bio सब topic और chapter 22 सारा सलेवाई आपको यहाँ पर मिलेगा वीडियो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेस्टन है आज की वीडियो का घाटे की बित वेवस्था में ब्याय और राजसो का अंतर अतिरिक्त कागजी मुद्रा चाप कर पाड़ते हैं इस युक्ति का उदेश आर्थिक विकास है परन्तु यदि यह विफल हुई तो इसमें से कौन सी स्थित्य उत्पन होती है तो देखिए अगर घाटे की बित वेवस्था में ब्याय जो एक्सपेंडिचार और जो राजसो है रेवेन्यू उसका अंतर अतिरिक्त कागजी मुद्रा चाप कर पाड़ते हैं इस युक्ति का उदेश यह आर्थिक विकास है परन्तु अगर यह डेमेज होती है जो पॉलिसी है जो युक्ति है तो इससे मुद्रा स्फिती की स्तिती उत्पन होती है तो राइट अंसर ऑप्शन नमबर C आगे बात करते हैं बे बर्ग कौन सा है जो मुद्रा स्फिती के कारण सबसे अधिक प्रभावित होता है जिसको सबसे ज़्यादा तो देखिए अंसर है इसका देंदार जिस व्यक्ति ने उधार दे रखा है वो मुद्रा स्फिती के कारण सबसे अधिक हानी में जाता है तो यहां राईटनस रोजाइग ओप्शन नंबर फ़र्स्ट देंदार आगे मुग करते हैं थर्ड क्वेशन मुद्रा स्पिती से लावानवित कौन होता है तो देखिए मुद्रस्पिती से लावानवित होने वाला जो बर्ग है वो है रिनी बर्ग जिसने रिन ले रखा है ठीक है इसे मुद्रस्पिती से लावानवित होता है ठीक है आगे बात करेंगे मुद्रस्पिती की उच दर और बिरोजगारी की उच दर की एक साथ उपस्ति स्टिति को किया कहते हैं ठीक है अगर मुद्रस फिती रिट ब्रोजगारी भी उच्छ दर पर है तो ऐसी स्टिति को कहते हैं स्टेक्फुलेशन ठीक है तो राइट अंसरियां पर प्रिद्धी, सरकारी वियाए में कुटोती, ये 3 कारिक हैं इस सभी से मुदरश्पिती को रोका जा सकता है कि आगे मुख करेंगे कौन मुदरश्थिती के नियंतरन की विधी नहीं है ठीक है? तो मुद्रह सुपीती को ook in control करने का method ब्याज़दर में कमी बिल्कुल नहीं है। ठीक है, हाला कि मांग पर नियंतरन, मुद्रा की पूर्ती पर नियंतरन, बस्तूओं की राश्निंग, ये तीनों नियंतरन की बीदिया हैं, लेकिन ब्यास दर में कमी कर देना मुद्रा स्पीती के नियंतरन की बीदि नहीं है। आगे move करते हैं, 7th question, भारत में मुदरस फीती ग्याद करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो right answer option number C हो जाएगा, आगे move करेंगे, भारत में मुदरस फीती मापी जाती है, again question इस तरह से भी affair हो सकता है, तो भारत में मुदरस फीती का जो पैमाना है, जो माप है, तो right answer हो जाएगा, option number first, आगे move करेंगे, 9th question, मुदरस फीती की शुन्य दर उस बर्ष में अवश्य मानी जाती है, जब, देखिए, मुदरस फीती की शुन्य दर, यानि zero rate, उस बर्ष में अवश्य माना जाता है, जब बर्ष के प्रतेक सब्ता में मुदरस फीती की बा अवश्य मानी जाएगी, ठीक है, आगे move करेंगे, 10th question, मुदरस फीती को स्थाई रूप से किस प्रकार नियंतरन किया जा सकता है, अब देखिए, जो permanent solution है, मुदरस फीती का, वो है, मुदरस फीती की बृद्धी पर नियंतरन करना, जो मुदरस फीती की बृद्धी है, उ परलम आप क्या है, यानि में, ल्यूकिड मेजरमेंट क्या है इसकी, तो इसको बंडिनोट करते हैं, M बन से, ओके, तो राइट अंसर हो जाएगा, option number first, आगे move करेंगे, 12th question, कि संघाटक को मुदरा पूर्ती में बिस्तरित मुदरा कहा जाता है, देखिए, बिस्तरित मु आगे move करेंगे, 13th question, मुदरा पूर्ती की माप, M3 में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता, तो जो मुदरा पूर्ती की मांग है, दिमांड है, ठीक है, उसमें सम्मिलित डाग खानों की मांग जमा जो है, उसको नहीं किया जाता, तो राइट अंसर है, option number B हो जाएगा, आगे move करेंगे, 14th question, मुदरा स्पीती किस कारण से होती है, ठीक है, तो options के according, मुदरा स्पीती का जो मुख्य कारण है, वो है, मुदरा पूर्ती में बृध्धी, ठीक है, यदि मुदरा की जो डिमांड है, उसकी अपूर्ती की जा रही है, और highest rate से की जा रही है, काफी की जा रह रही है, तो इससे मुदरा स्पीती होती है, आगे, 15th question, किस गटक में भारत के बिदेशी मुदरा बंडार की बृध्धी में प्रमुख योगदान दिया है, ठीक है, तो देखिए, बिदेशी मुदरा बंडार की बृध्धी हुई है, उसमें मुख्य योगदान, रुपे क प्रतेक्ष बिदेशी मुदरा बंडार में किस गटक को समलित किया जाता है, देश के बिदेशी मुदरा बंडार में, ठीक है, फोरें मुदरा बंडार जो है, उसमें, आर्विए की बिदेश मुदरा बंडार में, रुपे की पुर्ण परिबरतनियता, इन सभी को शामिल किया जाता है, तो रुपे को शामिल किया जाता है, तो राइट आशर ऑप्शन नमबर D हो जाएगा, आगे मुख करेंगे, 17th question, भारतिय मुदरा रुप करेंगे भारत में सरपर्थम मुद्रा का चलन का पराराम हुआ इस तरह का फ्जाम में देखने को मिल जाएगा देखिए भारत में सरपर्थम मुद्रा का जो स्टार्टिंग है जलन है वो स्टार्ट हुआ 1806 इस वी से ठीक है आगे मुव करेंगे 19th question भारत की विदेशी मुद्रा का सरवादिक भाग खर्च होता है कहां तो भारत की विदेशी मुद्रा का सरवादिक भाग जो है वो खर्च होता है पेट्रोलियम के आयात पर ठीक है तो इंपोर्ट जो करते हैं पेट्रोलियम को ठी कि उस पर भारत की विदेशी मुदरा का सर्वादिक भाग खर्च होता है लास्ट क्वर्चन की तरफ मूव करते हैं important है काली मुदरा की सबसे माने परिभाशा क्या है तो देखिए काली मुदरा जो है उसकी समाने परिभाशा है यह वे आया है जिस पर अब वंचन नहीं हुआ है ठीक है यहीं ब्लैक मनी तो राइट अंसर ऑप्शन नमबर डी हो जाएगा तो फ्रेंट्स यह थे टॉप ट्वंटी क्वेश्चिन मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो अच्छे लगी हो वीडियो तो वीडियो का प्लाइक जुरूर कीजिए कोई डाउट हो तो चैनल पर आपने हैं तो प्लीज आप चैनल को सबस्क्राइब आप जरूर कीजिए ओके थैंक यू अ झाल झाल झाल